इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने मोबाइल तथा Gmail ID में सेव सारे के सारे contact number यानी कि मोबाइल नंबर sim card के अंदर कैसे copy कर सकते हैं या कैसे transfer कर सकते हैं sim card में। contact number एंड्रॉयड फ़ोन से या Gmail ID से sim card में transfer करने की ज़रूरत हमें तब पड़ती है जब हम कोई कीपैड वाला मोबाइल यूज करने वाले हों या अपनी sim card कीपैड वाले फ़ोन में डालने वाले हों। रीज़न चाहे जो भी हो, आप अगर sim card के अंदर अपने फ़ोन तथा Gmail ID वाले contact number copy या transfer करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी उपयोगी होने वाला है। इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले अपने एंड्रॉयड मोबाइल में एक एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करनी पड़ेगी जिसका नाम है copy टू sim card. ये नाम ठीक से देख लीजिए, ये इसका आइकन है, आप सर्च कर लीजिए यहाँ पर copy to SIM card, copy to SIM card, ठीक है। प्ले स्टोर में आइए और ये नाम लिख के सर्च कीजिए तो आपके सामने सबसे ऊपर ही ऊपर ये वाली एप्लीकेशन आ जाएगी। इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में हम दे देंगे, तो उस लिंक पर क्लिक करके भी आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के बाद इसको ओपन कीजिए, आपसे contact number की परमिशन मांगी जाएगी तो इसको अलाउ कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद आपके सामने इसका सिंपल सा एक इंटरफेस ओपन होगा जिसमें आपके एक तो एक साइड sim card के contact number दिखाएंगे और दूसरी साइड फ़ोन के contact number दिखाएंगे। फ़ोन के contact number में आपके Gmail ID और फ़ोन दोनों के मिक्स में दिखाएंगे, तो आप जिन्हें जिन्हें copy करना चाहते हैं उनको सिलेक्ट कर लीजिए। अभी फ़िलहाल आप देख लीजिए, फ़िलहाल मेरे कॉन्टैक्ट ऑन sim card में सिर्फ तीन नंबर सेव है जो कि आपके सामने यहाँ पर है। और कॉन्टैक्ट ऑन फ़ोन, ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ फ़ोन है लेकिन Gmail ID के भी यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं आठ सौ सत्रह contact number है। तो आपको यहाँ पर जो फ़ोन वाला contact number है इस पर एक बार क्लिक करना है। अभी आपके फ़ोन के सारे के सारे contact number की लिस्ट आपके सामने ओपन हो जाएगी। आप जिन जिन नंबर को copy करना चाहते हैं sim के अंदर उनको सिलेक्ट कर लीजिए यहाँ से। अगर आप सारे के सारे करना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए ऑल सिलेक्ट का भी ऑप्शन है, ऑल सिलेक्ट कर लीजिए। लेकिन मैं यहाँ पर सारे सिलेक्ट नहीं करूँगा आपको दिखाने के लिए, सिर्फ यहाँ पर कुछ contact number हम सिलेक्ट कर लेते हैं। कितने हो गए यहाँ पर, ठीक है, ये इतने हमने सिलेक्ट कर लिए। उसके बाद आपको यहाँ पर देखिए copy का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आप सिंपली इस पर क्लिक कर दीजिए। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये सारे के सारे contact number आपकी जो sim card वाली है, देखिए sim card वाले ऑप्शन के अंदर यहाँ पर आ चुकी हैं। कॉन्टैक्ट ऑन sim card पहले तीन थे और अभी यहाँ पर नौ हो चुके हैं। अगर हम इस पर क्लिक करते हैं, ये देखिए, तो यहाँ पर देखिए जो contact number हमने सेव किए थे, सिलेक्ट किए थे, वो यहाँ पर आ चुके हैं। दो contact number नहीं हुए क्योंकि वो ऑलरेडी यहाँ पर sim card में सेव थे। यहाँ पर नीचे अभी वार्निंग आई थी जब मैंने copy किए थे, लेकिन आप जब करेंगे तो यहाँ पर सारे के सारे जो फ़ोन वाले कॉन्टैक्ट हैं वो sim card में copy हो जाएंगे। इस प्रकार से आप copy कर लीजिए sim card के अंदर contact number. उसके बाद आप अपनी sim card किसी भी मोबाइल में डालिए, जो contact number आपने copy किए हैं वो उस फ़ोन में भी दिखाएंगे, ठीक है। इस प्रकार से आप अपने मोबाइल या Gmail ID ke contact number अपनी sim card में transfer या copy कर सकते हैं। अगर आपको ये जानकारी उपयोगी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you.